एक और चीज जो इस इस बार पहली बार इस तरह से नोटिस हुई जनरल वीके सिंह, वो ये कि अभी तक देश में कोई भी आपदी, आपदा, कोई भी आपत्ति आती थी तो हम हमेशा ये चर्चा भी करते थे कि हर चीज के लिए सेना को वहां पर फिट किया जाता है, लेकिन इस बार पहली बार ऐसा हुआ कि सेना को सेना का काम करने दिया गया, क्योंकि इकलौता देश हम हैं जो तीन तीन मोर्चों पर इस समय लड़ाई लड़ रहे हैं। एक तरफ जो आतंकवाद है उसके मोर्चे पर, आपका एलएसी पर, और साथ में इस कोरोना के खिलाफ लड़ाई। सेना को सेना का ही काम करना चाहिए या ऐसी विपरीत परिस्थितियों में जरूरत थी?
श्वेता, देश के ऊपर जब कोई आपदा आती है, कोई विपरीत परिस्थिति आती है, तो देश के सारे साधनों का इस्तेमाल जरूरी है। आपने देखा होगा शुरू के अंदर जो क्वारंटीन की जगह बनाई गई उसके अंदर सेना और आईटीबीपी शामिल थे। जो हॉस्पिटल का मानेसर वगैरह के अंदर प्रबंध किया गया उसके अंदर सेना शामिल थी। तो ऐसा नहीं है कि सेना पीछे थी, लेकिन सेना अपना काम चुपचाप करती है। मैं आपको पीछे ले चलता हूं, जब केदारनाथ की त्रासदी हुई थी, जब तक सेना ने काम किया उन्होंने कुछ ज्यादा बोला नहीं, उनके बारे में बात मीडिया ने की उनके जाने के बाद। तो ये एक अपने आप के अंदर सेना की खूबी है कि वो काम करती है, काम के अंदर ये नहीं देखती कि उनको उसका श्रेय मिलेगा कि नहीं मिलेगा, और देश के लिए काम करती है। ये सबसे बड़ी बात है।
नहीं, चूंकि सेना का ही हम जिक्र कर रहे हैं तो जनरल वीके सिंह, मैं आपके सेना के अनुभव के साथ जोड़ते हुए आपके रिटायरमेंट के बाद जिस तरीके से सरकार की एक एंडोर्समेंट के साथ सर्जिकल स्ट्राइक, एयर स्ट्राइक, इस तरह की चीजें हुई, कश्मीर में धारा 370 को आपकी सरकार ने हटा दिया, और उस सब के बाद एक लंबी शांति के बाद हम एक ऐसा समय देख रहे हैं जब इस तरह का तालमेल हमारी सुरक्षा एजेंसियों में है कि हम रिकवर भी करते हैं वो 45 किलो का आईईडी जो गाड़ी में सिर्फ इसलिए भेजा जाता है ताकि ज्यादा से ज्यादा क्षति पहुंचाई जा सके। यानी इस समय कश्मीर में जो कुछ चल रहा है, जिस तरीके से आपके स्थानीय लड़कों की रिक्रूटमेंट आतंकवादियों के तौर पर कम हुई है, एल, एलसी पर तो घटनाएं लगातार तेज हैं, लेकिन इस तरह की जो चीजें कम हुई हैं, क्या ये आने वाले समय के लिए एक पॉजिटिव संकेत है?
आ, आपकी बात बिल्कुल सही है और मैं ये कहूंगा कि इसके अंदर 370 के जाने का बहुत बड़ा हाथ है, क्योंकि 370 के जाने का मतलब यह था कि लोग बागों को पता चला कि विकास क्या होता है। आज विकास उनके गांव-गांव तक पहुंच रहा है और इसलिए उनके अंदर एक विश्वास बढ़ता जा रहा है कि किस प्रकार जो लोग उनको गुमराह करते थे उनके साथ नहीं जाना है। मैं आज जो हालत है कश्मीर की, उसके अंदर इस चीज का बड़ा योगदान मानता हूं। और मैंने अनुभव किया था वहां पर, मैं 12 साल जो मैंने वहां पर बिताए हैं, कुछ गांव ऐसे थे जहां पर उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद रोड ही नहीं बनी है। पैसा कई बार सैंक्शन हुआ होगा, वो कहां गया किसी को नहीं पता, किसके बंगले उससे बने किसी को नहीं पता। लेकिन अब जिस प्रकार से हमारे जितने भी वहां पर सरपंच हैं, जितने भी पंचायतें हैं, उनको उनका पूरा अधिकार दिया गया है, उनको सश-, उनका सशक्तिकरण किया गया है। ये एक आगे के लिए बहुत बड़ी चीज है। आज तक पहले कभी भी पंचायतों को कोई अधिकार नहीं दिया गया था। मुझे याद है 2010 के अंदर जब, अ, अ, उमर अब्दुल्ला ऐसे, अ, कगार पर थे कि वो कभी भी इस्तीफा देने की तैयारी कर रहे थे, तो मैंने उनको कहा कि आप अपने पंचायतों को जो इलेक्शन हुए हैं इनको अधिकार क्यों नहीं देते हैं? उन्होंने कहा हमारे एमएलए नहीं मानते हैं। आ, अ, अपने आप सोच के देखिए क्या अ, अजीबोगरीब बात है। तो ये एक, जैसा आपने कहा, एक बहुत अच्छा भविष्य दिखाई दे रहा है और मुझे पूरी आशा है कि जिस तरीके से सेना, जिस तरीके से हमारा प्रशासन, जिस तरीके से हमारे राजनीतिज्ञ इस काम के अंदर लगे हैं, कश्मीर का भविष्य बहुत अच्छा दिखाई देता है।